अगर आप अभी फार्मेसी में एडमिशन लेना चाहते हो या फिर आप फार्मेसी में एडमिशन ले चुके हो तो अब आपके दिमाग में एक चीज़ आ रही होगी कि हमें आगे जॉब्स क्या मिलेगी, यानी कौन सी जॉब में हमें क्या काम करना होगा या फिर फार्मेसी के बाद जॉब कौन सी होती है। तो आज के वीडियो में मैं इसी पर बात करने वाला हूँ कि आपको डी फार्म या फिर बी फार्म करने के बाद कहाँ कहाँ आपको जॉब मिल सकती है। तो एक बात आती है गवर्नमेंट जॉब्स की, जो कि एक अलग कम्प्लीटली फील्ड आ जाती है, वहाँ पर भी वैकेंसीज होती है बट बहुत कम होती है। तो अगर आपको गवर्नमेंट जॉब रिगार्डिंग वीडियो चाहिए तो जो आप नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हो। बट ये वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्राइवेट जॉब की, क्योंकि मेन फोकस जो होता है किसी भी स्टूडेंट का पहले तो गवर्नमेंट जॉब पे, अगर वो नहीं मिलती है तो हम आते हैं प्राइवेट जॉब पे। तो फार्मेसी के बाद ज़्यादा से ज़्यादा जो यहाँ चांसेस होते हैं प्राइवेट जॉब्स के। तो ये वीडियो में हम जो है हर एक फील्ड के रिगार्डिंग देखेंगे कि फार्मेसी के बाद कौन सी कौन सी फील्ड्स होती है, कहाँ कहाँ हमें जॉब करनी होती है। ये जानना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि सपोज़ करो आप डी फार्म पास होते हो या फिर बी फार्म पास होते हो, उसके बाद आप एक किसी भी फील्ड में फार्मेसी के बाद जॉब ले लेते हो। सपोज़ करो आप जो है फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में जाते हो क्यू ए डिपार्टमेंट में, वहाँ पर जो आप तीन चार साल जो है काम करते हो, बट आपको बाद में ऐसा लगता है कि ये जॉब जो है मेरे लिए नहीं है या फिर जो है यहाँ मतलब कुछ सूट नहीं हो रहा है। तो उसके बाद आप स्विच करना चाहोगे किसी अदर इंडस्ट्री में, लाइक वहाँ से निकल कर आप फार्माको विजिलेंस करके एक फील्ड है, मेडिकल कोडिंग है, ई टी एम एफ है, इसमें अगर आप वहाँ से निकल कर जाना चाहते हो तो आपका जो ये तीन साल का एक्सपीरियंस है वो कम्प्लीटली ज़ीरो हो जाएगा। इसलिए ये जानना बहुत ज़रूरी है, जब कभी आप बी फार्म में या फिर डी फार्म में एडमिशन लेते हो या फिर पास आउट होते हो, उसके बाद जो कन्फ्यूजन है वो अगर आपको ख़त्म करना है तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि कौन सी कौन सी फील्ड होती है, ताकि आप आज आज से ही जो है उस रिगार्डिंग सर्च करना स्टार्ट कर दो और आपकी जो कोई इंटरेस्टिंग फील्ड हो उसमें आप आगे बढ़ पाओगे। सो हाय गाइस, मैं हूं आदेश और आप देख रहे हैं e pharmacy study YouTube channel को। तो ये वीडियो में जो मैं आपको स्लाइड पर लेके चलूँगा, थोड़ा प्रेजेंटेशन के फॉर्मेट में बताऊंगा ताकि आपको जो ईजिली अंडरस्टैंड हो कि कौन सी फील्ड में आपको कहाँ कहाँ जॉब मिल सकती है। इसके बाद आपका कोई भी कन्फ्यूजन हो तो ये सब कुछ देखने के बाद आप जो है कमेंट में मुझसे पूछ सकते हो। एक बात की मेरी इंस्टा आईडी आपको यहाँ दिख रही होगी, बहुत से लोगों ने वहाँ ज्वाइन किया है, अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो आप कर लो, क्योंकि आपके हर एक क्वेश्चन के आंसर मैं वहाँ पर दे देता हूँ। तो चलिए बढ़ते हैं हमारी स्लाइड्स की तरफ।
हम आ चुके हैं यहाँ पर पीपीटी में, जहाँ पर जितने भी सारे अलग अलग सेक्टर्स हैं जहाँ कहीं आप जॉब कर सकते हो वो अलग अलग स्लाइड पे मैंने बताए हैं, और उसके जो सब जॉब होते हैं, सब जॉब डोमेन होते हैं, वो भी जो है अलग करके बताए हैं ताकि समझने में बहुत ज़्यादा आपको आसानी हो जाए। बट आपको काम यही करना है, वीडियो जो है एंड तक ज़रूर वॉच करनी है। और अगर आप बीच में छोड़ के चले जाते हो तो आपको और ज़्यादा कन्फ्यूजन हो जाएगा, क्योंकि आप बीच में ही छोड़ के चले जाओगे। लास्ट में जो है मैंने मार्केटिंग के बारे में बताया है, जो ऐसी चीज़ है जहाँ पर आप जाते हो तो कई आगे आपकी ग्रोथ हो सकती है। और ऐसा भी बोला जाता है कि मार्केटिंग यानी पैसा, अगर आप मार्केटिंग में जाते हो तो बहुत ज़्यादा पैसा छाप सकते हो, ऐसा बोलते हैं। तो वो भी जो है लास्ट में मैंने डिस्कस किया है। बट स्टार्ट करते हैं हम कोर फार्मा जॉब से, यानी इंडस्ट्री में, फार्मा इंडस्ट्री में एक्चुअल वर्क। तो फार्मा इंडस्ट्री क्या होती है, मोस्ट ऑफ the लोगों को यार पता ही होगा।
जो फार्मेसी में है, बट जो न्यू है उनके लिए बता देता हूँ कि फार्मा इंडस्ट्री मतलब जो कोई आप टैबलेट, कैप्सूल, इंजेक्शन या फिर कोई वैक्सीन देखी होगी आपने, तो जितनी भी सारी चीज़ें हैं जहाँ बनाई जाती है उसे कहते हैं फार्मा इंडस्ट्री। एग्जाम्पल के लिए अगर बात करूँ तो सन फार्मा हो गई या फिर ग्लेनमार्क हो गई, इस तरह की बहुत सारी कंपनीज़ हैं। तो यहाँ पर क्या क्या जॉब होती है, तो सबसे पहले आप देख रहे होगे Q A and Q C. तो अब Q A and Q C क्या है, दोनों ही अलग अलग है, quality control and quality assurance. But इन दोनों का काम जो है ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट सेम होता है। एक अच्छी जॉब ये मानी जाती है बी फार्म के बाद, इसलिए मैंने इसे ऊपर लिया है। तो quality control में आपको करना क्या होता है, तो जैसे इसका नाम है आपको quality control, यानी सपोज करो कोई बैच निकलती है टैबलेट्स की, तो उसकी जो क्वालिटी है वो एज पर स्टैंडर्ड है या नहीं, वो आपको यहाँ चेक करना होता है। इसको उसको जो है आपको यहाँ पर अप्रूवल देना होता है कि अगर वो स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग है तभी वो बैच जो है आगे जाएगी, यानी सैंपल की आपको यहाँ पर टेस्टिंग करनी होती है। साथ ही साथ क्वालिटी एश्योरेंस, ये भी जो इसी रिगार्डिंग जॉब है जहाँ आपको जहाँ आपको ये सारे डॉक्यूमेंटेशन वर्क करना होता है, यानी क्वालिटी यानी क्वालिटी का आपको जो है अप्रूवल यहाँ पर देना होता है। तो यही सब कुछ क्यूए में आता है और क्यूसी में जो आपको quality control यहाँ पर करनी होती है। तो यहाँ आप साइड में देख रहे हो कि मैंने बी फार्म लिखा है, तो ऐसा क्यों, क्योंकि मोस्ट ऑफ द कंपनी जो है only B pharm and M pharm candidate को ही Q A and Q C में, में लेती है। बट ऐसा नहीं है कि आप बी d pharm के बाद नहीं जा सकते हो, डिप्लोमा के बाद डिप्लोमा के बाद भी जॉब होते हैं, बट बहुत कम होते हैं Q A and Q C में। अब नेक्स्ट चीज़ आती है प्रोडक्शन, जो कि एक्चुअल वर्क है इंडस्ट्री में का। प्रोडक्शन का मतलब यही है कि जितनी भी सारी मशीन्स है, लाइक टैबलेट पंचिंग मशीन बोल लो या फिर कैप्सूल की मशीन बोल लो या फिर अदर कोई भी जिससे भी कोई प्रोडक्ट बनता है, फॉर्मुलेशन बनता है, तो उस पर अगर आप काम कर रहे हो तो वो फील्ड आती है प्रोडक्शन, जो एक्चुअल इंडस्ट्री में की एक फील्ड होती है। अब नेक्स्ट है वेयर हाउस। तो वेयर हाउस क्या है, तो यहाँ पर आपको काम ये करना होता है, जो कोई रॉ मटेरियल आ रहा है उसको आपको जो यहाँ रिकॉर्ड करना होता है। उसके बाद जो वो कौन सी कौन सी जो मैंने सारी ये डिपार्टमेंट्स बताई उसमें कौन से डिपार्टमेंट में कितना जा रहा है, ये सब कुछ काम आपको यहाँ पर देखना होता है। तो वेयर हाउस में जो मोस्टली d pharm के बाद स्टूडेंट जाते हैं, बट बी फार्म के भी कुछ परसेंटेज स्टूडेंट आपको वहाँ देखने मिल जाएंगे। अब ये जितनी भी चीज़ें मैं बता रहा हूँ इसकी अगर आप सैलरी जानना चाहते हो, यानी स्टार्टिंग में आपको कितना पैसा मिलेगा अगर आप इसमें जॉब करते हो तो, तो इस पर ऑलरेडी एक अच्छी वीडियो मैं बना चु-, बना चुका, हज़ार से ज़्यादा लोग देख चुके हैं, बहुत लोगों ने लाइक भी किया है। तो उसकी लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में, साथ ही साथ ऊपर वाइट कलर का आई बटन आ रहा होगा वहाँ पर भी देखने मिल जाएगी। तो ये वीडियो को कंप्लीट वॉच करने के बाद वो वीडियो आप ज़रूर से देखिए ताकि आपके दिमाग में जितना भी कन्फ्यूजन चल रहा है सारा क्लियर हो जाए। नेक्स्ट चीज़ है पेरेंटल्स। तो पेरेंटल्स भी एक बहुत अच्छी जॉब मानी जाती है, बट यहाँ थोड़ी रिस्क होती है। रिस्क क्यों, तो पेरेंटल्स में बनता क्या है वो हम जानते हैं। तो जितने भी सारे पेरेंटल्स चीज़ें हैं, जैसे कि आपने इंजेक्शन देखा होगा, वैक्सीन होगी या फिर आई ड्रॉप्स होंगे, तो ये सारी चीज़ें जो है पेरेंटल्स में इंक्लूड होती है। तो ये चीज़ें बहुत रिस्की होती है क्योंकि इसमें जो थोड़ा भी कुछ कंटेमिनेशन नहीं चलता है, बिल्कुल प्रॉपरली वैसे ये बनाई जाती है। बट ये भी बात आपने सुनी होगी, जितनी ज़्यादा रिस्क उतना ज़्यादा पैसा। तो पेरेंटल्स में जो पेमेंट होता है वो थोड़ा ज़्यादा होता है as compare to other field.
क्योंकि यहाँ पर रिस्क भी बहुत ज़्यादा होती है। अगर आपकी छोटी सी गलती भी हो गई फिर भी जो है कंप्लीट बैच यहाँ वेस्ट हो सकती है। हालांकि ऐसा होता नहीं है, सारे के सारे जो प्रिकॉशनरी मेजर है वो वहाँ पर इंडस्ट्री में ऑलरेडी लिए जाते हैं, साथ ही साथ सभी को ट्रेन भी किया जाता है। बट पेरेंटल्स का एक फ़ायदा ये भी है कि अगर आप स्केड्यूल सी में काम कर रहे हो और आगे जाके आप जो है Drug Inspector के लिए यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हो तो वो भी जो है एक्सपीरियंस यहाँ पर कैलकुलेट किया जाता है। Drug Inspector क्या होता है, कैसे आप बन सकते हो, ये अगर आप जानना चाहते हो तो इस पर भी मैंने वीडियो बना रखी है, तो डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी भी लिंक मिल जाएगी। अब नेक्स्ट चीज़ आती है रेगुलेटरी अफेयर्स। तो यहाँ most of the M pharm के बाद स्टूडेंट जाते हैं। एम फार्म के स्टूडेंट को जो है कंपनीज हायर करती है, बट बी फार्म के बाद भी आप जा सकते हो। d pharm के बाद यहाँ पर जो जॉब अपॉर्चुनिटी थोड़ी कम होती है या फिर नहीं के बराबर मैं बोल सकता हूँ। तो रेगुलेटरी अफेयर्स में क्या काम क्या होता है, तो जितने भी कोई रेगुलर बेसिस पर कंपनीज में चीज़ें होती है उन सब चीज़ों का जो डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर मेंटेन करना होता है। ये भी एक अच्छी जॉब मानी जाती है, पेरेंटल्स या फिर क्यू ए क्यू सी की जैसी ही एक रिस्पेक्टेड जॉब जो है रेगुलेटरी अफेयर्स में भी बोली जाती है। उसके बाद नेक्स्ट चीज़ है फॉर्मुलेशन डिपार्टमेंट। तो अब फॉर्मुलेशन क्या होता है, तो ये जो भी फार्मेसी स्टूडेंट हो उनको समझाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बट जो न्यू स्टूडेंट है तो जो भी कोई आप चीज़ें देखते हो जो कंप्लीट बनी हुई है, सिरप आपने देखा होगा तो सिरप भी एक फॉर्मुलेशन है। तो इस तरह के सस्पेंशन देखा होगा, इमल्शन देखा होगा, क्रीम्स देखे होंगे, तो वो भी एक फॉर्मुलेशन है। तो एक टीम ऐसी होती है जो फाइनलाइज फॉर्मुलेशन बनाती है इंडस्ट्री में, तो वो होती है फॉर्मुलेशन डिपार्टमेंट की टीम। तो वहाँ पर भी आप जा सकते हो जहाँ रॉ मटेरियल से कौन सा फाइनल प्रोडक्ट, कौन सा फॉर्मुलेशन इसका बनेगा वो डिसाइड किया जाता है और कौन सी मेथड से बनेगा वो सब कुछ यहाँ डिसाइड किया जाता है। तो अगर आपका इंटरेस्ट इसमें है तो वहाँ पर इसमें भी जो है आप जा सकते हो। ये जो है मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ, अगर आप और ज़्यादा डिटेल जानना चाहते हो तो एक बार मैं आपको डायरेक्शन दे दे रहा हूँ। यहाँ से उठाकर आप जो है गूगल पर जाइए, गूगल पर सर्च कीजिए, यूट्यूब पर अदर वीडियोज़ देखिए, तो आपको और ज़्यादा डिटेल में इस सारी फील्ड्स के रिगार्डिंग पता लग जाएगा। अगर आपको नहीं डिटेल मिल रही है तो नीचे कमेंट करके बताइए, मैं आपको डिटेल में वीडियो बनाकर उसके रिगार्डिंग बता दूंगा। अब आते हैं IT sector के जॉब। तो IT sector में भी आप जा सकते हो, बी फार्म, d pharm या फिर एम फार्म, तीनों के बाद जा सकते हो। अब मैंने बोला था यार कि मेडिकल कोडिंग की जो मेरा फ्रेंड है उसकी वीडियो मैं लाऊंगा, इंटरव्यू लाऊंगा, बट वो अभी तक नहीं आई। तो उसका रीज़न यही है कि इस वक्त जो है जो मेडिकल कोडिंग की इंडस्ट्री होती है उसमें बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट्स होते हैं, संडे तक को भी काम करना पड़ता है, जिस वजह से जो है यार जो मेरा फ्रेंड था वो यहाँ पर फ्री नहीं है। बट जैसे ही वो फ्री होता है मैं हंड्रेड परसेंट आपके लिए वीडियो लेकर आऊँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फार्माको विजिलेंस से। तो फार्माको विजिलेंस होता क्या है? तो फार्माको विजिलेंस में जो है बहुत बड़ी बड़ी जो कंपनीज है लाइक टी सी एस यानी टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, ये भी जो है यहाँ पर फार्माको विजिलेंस के लिए जॉब निकालती है। साथ ही साथ साउथ में अगर आप जाते हो, चेन्नई हो गया या फिर हैदराबाद, बेंगलोर, यहाँ पर भी जो है फार्माको विजिलेंस, मेडिकल कोडिंग दोनों में ही बहुत ज़्यादा वैकेंसीज होती है। तो फार्माको विजिलेंस में काम क्या करना होता है? तो फार्माको विजिलेंस में काम ये होता है कि सपोज़ करो अगर आप कोई ड्रग लेते हो, उसके बाद आपको जो है कुछ उसका साइड इफेक्ट होता है, यानी आपके स्किन पे रैशेस वगैरह आते हैं, तो फॉरेन के लोग या फिर इंडिया के भी कुछ एरियाज़ के लोग जो है उसे तुरंत रिपोर्ट करते हैं अपने फिजिशियन के पास। फिजिशियन जो है आगे कंपनी के पास इसका रिपोर्ट करता है, जिस किसी कंपनी या फिर जिस किसी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री की वो टैबलेट कैप्सूल जो भी कोई फॉर्मुलेशन हो, तो फिर वो कंपनी जो है इस तरह की आईटी कंपनीज को प्रोजेक्ट देती है कि ये क्यों हुआ, आप इसकी स्टडी करो, कि जब कभी इसका जो है क्लिनिकल ट्रायल्स हुआ था क्या, तब ये एरर आया था क्या, तो ये सारी जो ये सारी जो स्टडी है हमको वहाँ पर देखनी होती है और उसके उससे जो एक एनालिसिस कंक्लूजन निकालना होता है। तो ये हो गया फार्माकोविजिलेंस, इसके बारे में भी आप गूगल करके डिटेल जान सकते हो। नेक्स्ट चीज़ आती है मेडिकल कोडिंग। तो मेडिकल कोडिंग नाम सुन के आपको लग रहा होगा कि एच टी टी पी वगैरह वो सब कुछ कोडिंग, तो वो कोडिंग यहाँ पर नहीं होती है। इसका एग्जाम्पल थोड़ा मैं आपको, ये बहुत बड़ी फील्ड है यार समझाने के लिए, बट थोड़ा मैं आपको शॉर्ट में समझाता हूँ। तो यूएस में होता कैसा है, यूएसए में, यूनाइटेड स्टेट में, कि जितने भी सारे लोग हैं सभी का जो यहाँ पर मेडिकली कवर होता है, यानी इंश्योरेंस होता है। तो जब कभी वो हॉस्पिटल में जाते हैं तो उनका जो प्रिस्क्रिप्शन बनता है तो उन्हें वहाँ पैसे नहीं देने होते हैं, बट वो प्रिस्क्रिप्शन में उनका डिसीज़ हो गया, उन्हें क्या हुआ है, सिम्टम्स हो गए, साथ ही साथ उन्होंने कौन सी टैबलेट ली, उन्हें कौन सा मतलब उनके साथ क्या कुछ चल रहा है, तो ये सारा जो है प्रिस्क्रिप्शन पर लिखा जाता है। और इसके एक स्पेसिफिक कोड होते हैं हर एक डिसीज़ वाइज, टैबलेट वाइज, तो वही कोड हमें जो है करने होते हैं और इंश्योरेंस कंपनी को प्रोवाइड करने होते हैं। तो ये काम जो है मेडिकल कोडिंग में होता है। तो इस रिगार्डिंग आगे हंड्रेड परसेंट डिटेल वीडियो आने ही वाली है। अब नेक्स्ट है सी डी एम और स्लैश करके मैंने लिखा है ई टी एम एफ। तो सी डी एम यानी क्लिनिकल डेटा मैनेजमेंट। तो अब क्लिनिकल से आपको थोड़ा आइडिया लग रहा होगा कि जब कभी न्यू ड्रग बनता है तो जो है वहाँ पर चार फेज़ होती है, फेज़ वन टू थ्री फोर, और उसी में की एक फेज़ होती है क्लिनिकल ट्रायल्स, जहाँ ह्यूमन पर, जैसे आपने अभी सुना होगा कि कोविड की वैक्सीन ह्यूमन पर टेस्ट हो रही है, तो वो जो सब कुछ टेस्टिंग होती है उसका जो एक डेटा मैनेज किया जाता है। तो अलग-अलग सोर्स से डेटा कलेक्ट करके एक डेटाबेस में बनाने का काम सी डी एम में होता है। सी डी एम और pharmacovigilance most of the same same तो नहीं, बट मोस्ट ऑफ दी जो है कई सारी ऐसी कंपनीज है जो फार्माकोविजिलेंस में काम कर रही है, वही जो है क्लिनिकल डेटा मैनेजमेंट में भी काम करती है। यानी एक दूसरे का एक्सपीरियंस भी आप, मतलब अगर आप सी डी एम में काम करते हो तो विजिलेंस में भी आप वो एक्सपीरियंस चला सकते हो। साथ ही साथ ई टी एम एफ यानी इलेक्ट्रॉनिक ट्रायल मास्टर फाइल, ये भी इसी से रिगार्डिंग फील्ड है, इसके रिगार्डिंग आप गूगल करके ज़्यादा जान सकते हो। अगर यहाँ बताने बैठूंगा तो यार वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी और आप बोर हो जाओगे। अब आती है फाइनली हमारी जो फील्ड है वो है फार्मा मार्केटिंग। तो फार्मा मार्केटिंग के रिगार्डिंग बहुत लोगों के दिमाग में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है। तो बट फार्मा मार्केटिंग को ऐसा बोला जाता है कि यहाँ जाओ और पैसा छाप लो, तो ऐसा नहीं होता है। बट यहाँ ग्रोथ बहुत ज़्यादा होती है अगर आपके पास सेल्स करने की स्किल हो, साथ ही साथ कम्युनिकेशन स्किल हो। तो यहाँ काम क्या करना होता है बहुत से लोगों को पता होगा, बट सिंपल लैंग्वेज में थोड़ा एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। तो सपोज़ करो आप किसी भी इंडस्ट्री के लिए काम कर रहे हो, तो वो कंपनी जब कोई न्यू प्रोडक्ट लॉन्च करती है या फिर उसका कोई ओल्ड प्रोडक्ट भी हो, तो वो लेके आपको जो है फिजिशियन यानी डॉक्टर के पास जाना होता है और डॉक्टर को ये बताना होता है कि क्यों ये प्रोडक्ट अदर कंपनी से अच्छा है, क्या इसके फ़ायदे हैं, क्यों ये लोगों के लिए अच्छा है, क्यों ये पेशेंट के लिए अच्छा है। ये सारा आपके कम्युनिकेशन स्किल के थ्रू आपको जो है सेल्स जनरेट करके कंपनी को देना होता है। अब यहाँ फ़ायदा यह है कि आपकी अगर स्किल अच्छी हो, कम्युनिकेशन स्किल अच्छी हो, आप अगर सेल्स कंपनी को जनरेट करके दे रहे हो तो इसका आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। और मैंने जब एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने सभी के सभी जो पेमेंट्स है इन सारी जॉब्स के वो बताया था, तब मैंने आपको वहाँ पर बोला था कि जितनी भी इंडिया में बड़ी बड़ी कंपनीज़ है उसके जो आज मालिक है उन्होंने भी अपना कैरियर जो है फार्मा मार्केटिंग से स्टार्ट किया था। तो अब आप सोच सकते हो फार्मा मार्केटिंग कितनी बड़ी फील्ड है, क्योंकि इसके थ्रू जो है आप आगे जाके जनरल मैनेजर या फिर सेल्स मैनेजर इस इतनी बड़ी पोस्ट भी जो है हासिल कर सकते हो अगर आपके पास स्किल है तो। हालांकि कंपनीज ट्रेनिंग भी देती है, अगर आपका इसमें इंटरेस्ट है तो आप हंड्रेड परसेंट फार्मा मार्केटिंग के बाद फार्मा मार्केटिंग में डी फार्म और बी फार्म दोनों की बात जा सकते हो। सो गाइज़ ये वीडियो यही तक थी। आई होप आपको अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो यार प्लीज़ शेयर ज़रूर करना, बहुत मेहनत से यार ये वीडियो बनती है। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में जो आपके लिए बहुत यूज़फुल रहने वाली है।